कलेक्टव पुलिस अधीक्षक ने किया शहर के कोचिंग संस्थानों का ओचक निरीक्षन, कोविग गाइडलाइन का पालन करने के दिये निर्देश कलेक्टव अक्षय कुमार सिंग और पुलिस अधीक्षक राजेश सिंग चंदेल सोमवार को ब्रह्मन के लिए निकले तब उन्होंने शहर के कोचिंग संस्थानों का भी ओचक निरीक्षन किया अभी कोरोना के केस फिर से बढ़ने लगे हैं ऐसे में सभी सुरक्षित रहें और कोरोना गाइडलाइन का पालन करें ऐसे में प्रशासन भी लगातार सक्रिय होकर कार्यवाही कर रहा है कलेक्टव पुलिस अधीक्षक ने राजेश्वरी रोड पर स्थित नालंदा अकैडमी सहित अन्य कोचिंग संस्थाओं का निरीक्षन किया और वहां कोविद गाइडलाइन का पालन करने के निर्देश कोचिंग संचालकों को दिये उन्होंने कोचिंग संचालकों को सक्त लहजे में कहा है कि तीसरी लहर में अब फिर से कोरोना के केस बढ़ने लगे हैं ऐसे में सभी की जिम्मिदारी है कि वह कोरोना गाइडलाइन का पालन करें कोचिंग में भीर भार ना हो बच्चों को अलग-अलग बैच में इस प्रकार बुलाएं कि हॉल की क्षमता के अनुसार सोशल डिस्टेंस के साथ बच्चे बैठ सके और मास्क का उप्योग अनिवार्य रूप से करें यदि कोचिंग संस्थान द्वारा COVID गाइडलाइन का पालन नहीं किया जाएगा तो समबंधित पर कारिवाही की जाएगी इसलिए सभी कोचिंग संस्थान इसे गमभीरता से लें यह बच्चों की सुरक्षा के साथ ही सभी की सुरक्षा के लिए जरूरी है शिवपुरी मध्य प्रदेश से कपिल धाकर की रिपोर्ट देखते रही आपका अपना चैनल आचलिक खबरे शिवपुरी मध्य चैनल आचलिक खबरे